आज मैं आप लोगों को पढ़ाने के लिए जा रहा हूँ Virus के बारे में। Virus इसको हिंदी में कहते हैं विषाणु। इससे पहले मैं आपको बैक्टीरिया के बारे में और बैक्टीरिया से जितने भी प्रकार की बीमारी होती थी सारे बीमारी के बारे में मैंने डिस्कस किया था। बच्चों आज मैं डिस्कस करूंगा Virus. Virus को हिंदी में कहते हैं विषाणु। अब इससे कौन-कौन सी बीमारी होती है और उस बीमारी होने पे शरीर को क्या क्षति करती है, आज उस पे अपने डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो बच्चों सबसे पहले जो बीमारी होती है Virus से, बहुत प्रकार की बीमारी होती है, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ 11 प्रकार की बीमारी के बारे में चर्चा किया हूँ। ये जो 11 प्रकार की बीमारी है ये प्रमुख बीमारी है, जनरली ज़्यादातर ये बीमारी होती है, इसलिए मैं 11 ही बीमारी के बारे में लिखा हूँ। और इसी से रिलेटेड आपको बायोलॉजी में जो कहीं-कहीं आपको दिया गया है, तो जो भी आएगा ऑब्जेक्टिव में तो इसी 11 बीमारी से रिलेटेड पूछा जाएगा, इससे बाहर नहीं आएगा। दूसरी बात करते हैं सर Virus से और बहुत सारी बीमारी होती है। बच्चों बहुत सारी बीमारी होती है Virus से, लेकिन इन बीमारियों को प्रमुख बीमारी माना गया है। ये 11 जो बीमारी है बच्चों, ये 11 बीमारी प्रमुख है, जिसमें से प्रथम बीमारी एड्स होता है। मैंने बायोलॉजी टेंथ ट्वेल्थ का बायोलॉजी और नाइन्थ में भी यह है, मैंने फुली रूप से डिस्कस किया था कि ये एड्स कैसे होता है, या होने से इम्यूनिटी सिस्टम को कमज़ोर कर देता है, धीरे-धीरे उसकी इम्यूनिटी कम हो जाती है और उनके शरीर क्षति होने लगता है। अब ये बीमारी कैसे फैलता है थोड़ा सुनिए। यह बीमारी बच्चों होता है कि कोई व्यक्ति गलत संबंध गलत जगह जाता है जहाँ पे पहले से उस व्यक्ति को एड्स फैला हुआ है और उस व्यक्ति से रिलेशनशिप में जाने पे या संबंध बनाने से सामने वाले व्यक्ति को भी एड्स हो जाता है और यह वो बीमारी वह व्यक्ति फिर तीसरे व्यक्ति के साथ संबंध बनाएगा या रिलेशनशिप में जाएगा तो उसको भी एड्स होगा। ये तो हो गया यौन संबंध से रिलेटेड। यौन से यदि यौन से बीमारी फैलती है तो इस तरह बीमारी फैलती है। अब बात करते हैं सर क्या सिर्फ यौन से ही एड्स फैलता है? नहीं बच्चों, आप देखे होंगे नाई लोग जो क्या करते हैं, दाढ़ी वगैरह सेविंग वगैरह करते हैं, तो वो क्या करता है, एक रुपया दो रुपया के चक्कर में मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है एड्स से ग्रसित है और वह व्यक्ति अपना जाके बाल और सेविंग करवाता है, तो बच्चों उनके कहीं कहीं फुंसी रहता है तो कट जाता है। कटने के बाद क्या होता है बच्चों, उससे ब्लड आता है, उस ब्लड उस ब्लेड में क्या होता है, ब्लड लग जाता है। नाई लोग क्या करता है, इसको फेंकता नहीं है, <clears throat> नहीं फेंकने के कारण उसी ब्लेड से दूसरे व्यक्ति को भी सेविंग कर देता है, बाल के कटिंग कर देता है। बच्चों ऐसी स्थिति में मान लीजिए कि उनको भी फुंसी था तो और फुंसी जब वो वही ब्लेड जब लगता है तो उस, उस व्यक्ति को भी ग्रसित कर देता है, उस व्यक्ति में भी Virus चला जाता है। इसलिए एड्स को कहा गया है कि यह एक प्रकार की Virus बीमारी है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने वाली बीमारी है। नेक्स्ट की बात करूं बच्चों, यह बीमारी सर और किस किस तरह फैलता है, तो देखे होंगे गांव घर में झोला छाप जो डॉक्टर होता है वो एक सिरिंज यूज करता है, उसी सिरिंज, मान लीजिए उस सिरिंज से किसी व्यक्ति को सुई दिया और उस सिरिंज को फेंका नहीं, उसी को क्या कर लेता है, रख लेता है और दूसरे व्यक्ति को फिर उसी सिरिंज से बल, सुई देता है। मान लीजिए कि पहले वाले व्यक्ति को एड्स था और उसी उस उस व्यक्ति को दिया गया था और वही सिरिंज फिर दूसरे व्यक्ति को देता है, तो वहाँ से एड्स का क्या हो गया, स्थानांतरण हो गया बच्चों, वह दूसरे व्यक्ति को भी ग्रसित कर सकता है। तो जनरली तीन रूप से एड्स फैलता है, एक तो यौन से, गलत जगह रिलेशनशिप बनाने से, गलत व्यक्तियों के साथ रिलेशनशिप बनाने से। सेकेंड पॉइंट जो है बच्चों ये नाई के द्वारा भी फैलता है, और थर्ड पॉइंट जो है बच्चों ये सुई वगैरह से, ये जो आपके सिरिंज वगैरह होता है इससे भी फैलता है। अब बात करते हैं सबसे पहले एड्स कब आया था बच्चों। सबसे पहले अफ्रीका में देखा गया था कि वहाँ के व्यक्ति ग्रसित हुआ था। सबसे पहले यदि आया था कहीं पे तो अफ्रीका में एड्स आया था और उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में 1959 में देखा गया था कि यह एड्स के एड्स के बारे में सुना गया था। उसके बाद बात करते हैं, ये तो अफ्रीका की बात है सर, हमारे भारत में, हमारे भारत के लोग कब इससे ग्रसित हुआ बच्चों? आपके भारत में चेन्नई में सबसे पहले यह केस देखा गया था। चेन्नई के लोग में सबसे प्रथम बार देखा गया था एड्स। और जो ना कब देखा गया था, 1986, उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में प्रथम बार आपके भारत में जो चेन्नई है, चेन्नई में वहाँ के व्यक्ति में एड्स देखा गया। और धीरे धीरे हमारे भारत में भी ये एक अपना रूप धारण कर लिया और धीरे धीरे इसकी संख्या बढ़ने लगी। और यही कारण है कि आज हमारे भारत सरकार में जिस व्यक्ति को एड्स होता है उसके लिए विशेष प्रकार की व्यवस्था की गई है सरकारी हॉस्पिटल में, यहाँ तक कि उनको घर तक भी जो है ना उनके उनके हित में उनके लिए जो व्यवस्था होनी चाहिए हमारे भारत सरकार उसकी क्या करती है, प्रदान करती है। तो बच्चों ये जो सबसे पहले ये कहाँ आया, तो प्रथम बार अफ्रीका में आया। तो कब आया, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में आया। भारत में कब आया, तो भारत में उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में प्रथम बार देखा गया था। और कहाँ देखा गया था, चेन्नई में। अब वर्तमान की बात करते हैं तो बच्चों वर्तमान की यदि आप बात करें तो भारत के जितने भी राज्य हैं, भारत के जितने भी स्टेट हैं, हर स्टेट में कहीं ना कहीं दो चार पाँच केस देखा गया है। क्योंकि हम लोग टेक्नोलॉजी के हिसाब से हम लोग जाना अपने सेफ्टी को, हमारे पास बहुत सारी सेफ्टी होती है, लेकिन शिक्षा की कमी के कारण, शिक्षित न होने के कारण ये सब चीज़ हमारे भारत में भी आज के डेट में रफ्तार ले लिया है, हमारे भारत में भी बढ़ रहा है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करूँ बच्चों, दूसरा बीमारी जो कौन सी बीमारी होती है, चेचक। हाँ, आपसे परीक्षा में कैसे पूछा जाता है, आपसे ये पूछा जाता है कि Virus से होने वाली बीमारी, बच्चों Virus से होने वाली बीमारी ए में रहेगा आपका एड्स, बी में दे दिया आपको चेचक, और सी में दे दिया आपको दूसरे तरह की बीमारी दे दिया, जैसे पीलिया दे दिया, और डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों आप यहाँ पे दो को टिक करना, क्योंकि एड्स और चेचक ये किससे होने वाले हैं, Virus से। और जो ना मैंने बताया था जो ये जॉन्डिस के बारे में बताया था, तो बच्चों जॉन्डिस जो सॉरी जॉन्डिस भी इसी से होता है। तो आपको टिक किसको करोगे, डी को, इनमें से सभी को टिक करना। कभी कभी होता है क्या, Virus और बैक्टीरिया मतलब विषाणु और जीवाणु दोनों मिला के दे देता है। बच्चों जब दोनों मिला के देता है, जैसे टीबी हो गया, तो टीबी किससे होता है, तो बैक्टीरिया से होता है, मतलब वो वो किससे होता है बच्चों, तो वो होता है जीवाणु से। लेकिन एड्स हो गया, चेचक हो गया, छोटी माता हो गया, खसरा हो गया, पोलियो हो गया, हेपेटाइटिस हो गया, रेबीज हो गया, गलसुआ हो गया, डेंगू हो गया, हर्पिस हो गया, सार्स हो गया, बच्चों ये सब Virus से होने वाली बीमारी है। तो आपको उलझाने की कोशिश करेगा बायोलॉजी में जरूर एक या दो क्वेश्चन यहाँ से आएगा बच्चों, तो वहाँ पे आपको उलझाएगा। सर कैसे उलझाएगा, जैसे दे दिया कि आपको बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी, तो ए में दे दिया टीबी, बी में दे दिया आपको बच्चों एड्स, सी में दे दिया चेचक, डी में दे दिया छोटी माता। तो बच्चा आप किसको टिक करोगे, तो आपको याद होनी चाहिए कि बैक्टीरिया वाले बीमारी अलग है और जो है ना विषाणु वाले बीमारी अलग है, बैक्टीरिया अलग है, Virus अलग है। तो आपको वहाँ पे याद रखना पड़ेगा, तब जाके आप सही ऑप्शन चूज कर पाएंगे। तो बच्चों वहाँ पे टीबी जो है ना बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है, ना कि Virus से होने वाली बीमारी है। अब हम बात करते हैं Virus से दूसरी बीमारी जो होता है स्मॉल पॉक्स, जो कि चेचक कहा जाता है। बच्चों यह बीमारी हमारे खास करके भारत में ये काफ़ी रफ्तार लिया हुआ है। लगभग यह बीमारी जो है ना हर घर को परेशान कर देता है। यह तेज बुखार आता है जब किसी को चेचक होता है, स्मॉल पॉक्स हम लोग कहते हैं इंग्लिश में और हिंदी में कहते हैं चेचक, ठीक है। कहीं कहीं चेचक को बड़ी माता के नाम से कहा जाता है, बड़ी माता के नाम से जाना जाता है। जैसे गांव वगैरह में यदि किसी व्यक्ति को चेचक होता है, स्मॉल पॉक्स होता है, तो उसका नाम दिया जाता है बड़ी माता। बच्चों उसमें क्या होता है, तेज बुखार आता है, पूरे शरीर पे लाल दाने हो जाते हैं और उस व्यक्ति को मतलब एक अलग जगह रखा जाता है। अब देखिए होता क्या है, जरा सा यहाँ पे समझने की ज़रूरत है, अंधविश्वास से निकलने की ज़रूरत है बच्चों। हुआ है क्या यहाँ पे, चेचक हुआ, स्मॉल पॉक्स हुआ। यह कब होता है बच्चों, गंदगी से फैलती है। यह गंदगी से यह Virus काफ़ी रफ्तार ले लेता है। यही कारण है कि जिसको चेचक होता है उनको एक अलग स्पेस में रखा जाता है, अलग जगह रखा जाता है, उसका खान पान अलग कर देता है। अब वहाँ पे गांव घर में इसकी अवधारणा है कि यदि उसके कांटेक्ट में जाएगा तो बड़ी माता गुस्सा जाएगी, उनको भी हो जाएगा। बच्चों ये सब अंधविश्वास वाली बात है। आप साइंस पढ़ रहे हैं, टेक्नोलॉजी इतनी आगे हो रही है, तो उस चीज़ को समझिए। रियल वहाँ पे फैक्ट क्या है, रियल कारण क्या है। बच्चों उसके कांटेक्ट में जाने पे, उस व्यक्ति के कांटेक्ट में जाने पे वह Virus फैलेगा, दूसरे व्यक्ति को भी जाएगा, इसलिए उसको अलग रखा जाता है, न बल्कि उसको अलग इसलिए रखा जाता है कि छोटी माता बड़ी माता घुसा जाएगी।
आज तक माँ कभी गुस्सा करती है क्या? गुस्सा करती है आपकी भलाई के लिए करती है। अब आप नाम दे रहे हो छोटी माता बड़ी माता, और बड़ी माता गुस्सा जाती है, ये जन्म बस ये बकवास वाली बात होता है बच्चों, ये सब कभी नहीं होता है। तेज बुखार आता है, लाल दाने होता है और उसके धीरे धीरे पूरे स्किन में जो दाग पड़ जाता है। नेक्स्ट की बात करें बच्चों, चिकन पॉक्स जिसको छोटी माता कहते हैं, मैं यहाँ पे लिखने, लिखने के लिए भूल गया, बड़ी माता, आप लोग ध्यान रखिएगा, कहीं कहीं हो सकता है कि लपेट में ले एग्जाम, एग्जाम में। तो छोटी माता बच्चों, छोटी माता में क्या होता है, दोनों में सर अंतर क्या है, बड़ी माता में क्या होता है और छोटी माता में क्या होता है। बच्चों बड़ी माता में तेज बुखार आता है, लाल दाने पड़ जाते हैं, ठीक है, और छोटी माता में थोड़ा सा अलग लक्षण दिखता है, उसमें सांस लेने में शोषण, मतलब शोषण के सांस लेने में दिक्कतें आती है, उसमें जो है ना लाल दाने पड़ जाते हैं, लाल दाने के साथ साथ बच्चों वहाँ पे, ठीक है, लाल दाने की फीवर आएगा, सूजन शरीर में हल्का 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 सूजन होने लगता है। तो देखो दोनों में स्मॉल पॉक्स और चिकन पॉक्स दोनों में डिफरेंस समझिए, तब आपको क्लियर होगा। स्मॉल पॉक्स में बच्चों सिर्फ हल्की सी बुखार आती है और लाल दाने पड़ जाते हैं, और जो है ना चिकन पॉक्स में जिसको छोटी माता कहते हैं बच्चों, इसमें सांस लेने में भी दिक्कतें होती है और लाल दाने भी पड़ते हैं। तो लाल दाने उसमें बड़ी माता में भी और छोटी माता में भी, लेकिन ये छोटी माता में जो थोड़ी सी सांस लेने में दिक्कतें होती है, इसलिए थोड़ा सा उससे अलग है। नेक्स्ट की बात करें बच्चों, यहाँ पे खसरा बीमारी जो होता है ये भी जो है ना Virus से होने वाली बीमारी है खसरा। सर खसरा ज़्यादातर देखा गया कि बच्चों में ये पाया जाता है, ज़्यादातर यह बीमारी बच्चों में देखा गया है। सर इस खसरा में क्या होता है, इसमें भी बच्चे लाल दाने पड़ जाते हैं, बुखार आते हैं। ये जो तीन बीमारी है बच्चों एक दूसरे से रिलेट करता है, लेकिन हम लोग इसको नाम अलग अलग से जाने जाते हैं और अलग अलग तरीके से इसको हम लोग जानते हैं। तो सबसे पहले खसरा की बात करें, आपसे ऐसे भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि खसरा सबसे ज़्यादा होता है, ए में रहेगा वयस्क, बी में रहेगा बच्चों, सी में रहे, सी में रहेगा आपको जो है ना बूढ़ावस्था, डी में इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों आपसे सवाल ये पूछा है कि सबसे ज़्यादा किन में बीमारी होती है, तो बच्चों सबसे ज़्यादा बीमारी जो होता है बच्चों में होता है, न कि वयस्क। वयस्क मतलब क्या होता है, मेच्योर हो जाना, बूढ़ा अवस्था आप जानते ही हैं। तो बच्चा का मतलब क्या, जो वयस्क नहीं है, मतलब वयस्क से पहले बच्चा होता है, इसलिए बच्चों में सबसे ज़्यादा देखा गया। इसमें भी बच्चों लाल दाने पड़ जाते हैं, बुखार आते हैं। नेक्स्ट बात करूं Virus से होने वाले बीमारी जिसको पोलियो कहा जाता है बच्चों, पोलियो से आप अवगत हैं, इनके बारे में आप जानते होंगे, आपके आसपास में पोलियो से ग्रसित व्यक्ति को भी आप देखे होंगे, उनको कितनी दिक्कतें होती है, उनके शरीर में क्या प्रॉब्लमें होती है, फिर भी मैं यहाँ पर थोड़ी सी डिस्कस करता हूँ। बच्चों पोलियो की बात करें ये तंत्रिका तंत्र की क्षति, हमारे शरीर में जो तंत्रिका तंत्र है, मस्तिष्क में जो तंत्रिका तंत्र है, इसको क्षति कर देता है, उसकी सोचने की क्षमता को थोड़ी सी कम कर देती है। उसके बाद अंग ग्रसित कर देता है, जिस अंग में होता है बच्चों उस अंग को ग्रसित कर देता है, उसकी मांसपेशी काम करना बंद हो जाता है। ऐसे स्थिति में उस अंग से वह व्यक्ति कुछ कर नहीं पाता है। मतलब कहने का मतलब ये होता है बच्चों, जिस प्रकार आप देखे होंगे किसी पौधा, कोई हरा भरा पौधा है, उसमें से कोई टहनी टूट गई है और हल्की सी लगी हुई है तो वो सूख जाती है और उसका कोई काम नहीं होता है, न ही वो भोजन बनाता है, न ही वो प्रकाश संश्लेषण की क्रियाएं करती है, न ही वो जो खनिज लवण को अवशोषित करती है। उसी प्रकार मानव के शरीर में भी होता है बच्चों, जिस व्यक्ति को पोलियो मार देता है, जिस व्यक्ति को पोलियो, तो बच्चों यहाँ पे क्या होता है जी, उसी प्रकार जिस प्रकार मैंने बताया कि पौधों में क्या होता है, टहनियाँ टूट जाती है तो वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं करती है, वो बेकार हो जाती है। तो उसी प्रकार मनुष्य में होता है। मनुष्य के जिस अंग में, मान लो कि यदि इस अंग में पोलियो मारा है तो बच्चों तंत्र ये किससे कनेक्ट है, हमारे तंत्रिका। यहाँ पे यदि मैं चोटी काटता हूँ या कोई चीज़ चुभाता हूँ तो ये किसको फील होता है, हमारे मस्तिष्क में जो तंत्रिका तंत्र है वो हमको यहाँ पे फील कराता है कि यहाँ पे कुछ चुभा है। तो बच्चों जिस प्रकार जैसे ही मान ली कि इस अंग में पोलियो होता है तो बच्चों ये सबसे पहले तंत्रिका तंत्र ग्रसित हो जाएगा, और तंत्रिका तंत्र ग्रसित हो जाएगा, धीरे धीरे ये इस अंग के जितने भी मांसपेशी है वो धीरे धीरे क्या होती है, क्षति हो जाती है और वो पौधे के टहनिए के जैसे बेकार हो जाती है। तो बच्चों ये पोलियो की, ये, ये पोलियो के बारे में मैं बता रहा था कि सबसे पहले पूछा जाए कि पोलियो किसी को हुआ तो सबसे पहले किसकी क्षति होती है, तो बच्चों तंत्रिका तंत्र की। उसके बाद किसकी क्षति होती है, तो अंग जो है ना ग्रसित हो जाता है, अंग खराब हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट बात करूँ, Virus से होने वाली बीमारी हेपेटाइटिस बीमारी। बच्चों सबसे गंदा बीमारी ये होता है, यदि Virus से होने वाली सबसे गंदा बीमारी है जो कि मरते दम तक पीछे नहीं छोड़ता है, जिसको हेपेटाइटिस बी कहते हैं। हेपेटाइटिस बी आप सुने होंगे कि हेपेटाइटिस बी की टीका लगवाना चाहिए। आपके घर पे गेट खटखटाने के लिए आता है, भाई साहब हेपेटाइटिस का टीका लगवा लीजिए। पहले के ज़माने में आप देखे होंगे या मम्मी लोग को नानी लोग को देखे होंगे, यहाँ पे जो उन लोग को जो ना एकदम अभी भी दाग गोल टाइप का गाल हो, दाग हो गया होगा और अभी तक नहीं मिटा है। आज के डेट में ना अलग तरह तरह की सुइयाँ आ गई है, थोड़ा सा दो पते नहीं चला। पहले के ज़माने में तो पूरा दाग हो जाते थे, अभी भी ध्यान से देखना मम्मी लोग के फेस पे होगा, मैंने देखा है अभी भी मम्मी को जो है। तो उस समय उतना ज्ञान कहाँ और मम्मी लोग को कहाँ पता, बस ये कहा जाता था कि ये सुई ले लेगा तो आदमी ज़्यादा दिन तक जिंदा होगा। बच्चों ये सब चीज़ अब न समझ में आ रहा है कि पहले भी हमारे भारत में पहले भी इन सब बीमारियों से, Virus से बीमारी से होने के जो बीमारी होता था उसको भारत सरकार कोशिश करता था कि इससे कैसे बचा जा सकता है। बच्चों होता है क्या, एक बार बीमारी सर्दी जुकाम जैसा हो तो अलग ही बात है, सर्दी आया पाँच दिन रहा, फीवर आया पाँच दिन आ चला गया, लेकिन Virus से इतना भयानक बीमारी होती है कि पूरी ज़िंदगी को तबाह कर देती है। तो बच्चों ये जो हेपेटाइटिस है ये भी अलग अलग प्रकार की, छः प्रकार की बीमारी होती है, आपको पता होनी चाहिए। ये हेपेटाइटिस जो है सबसे खतरनाक Virus से होने वाला बीमारी है और ये बीमारी छः प्रकार की होती है। और यह जिस बीमारी जिस व्यक्ति को हो गया सबसे पहले उस व्यक्ति का लीवर को ख़राब कर देता है। मतलब लीवर को हम क्या कहते हैं हिंदी में, यकृत। बच्चों उसको यकृत को ख़राब कर देता है, वह व्यक्ति को डाइजेस्ट नहीं हो पाता है, वह व्यक्ति पानी भी ढंग से पी लेता है तो पानी भी उसको, मैंने बताया था कि जन्म पानी पचता नहीं है बल्कि अवशोषित होता है, एब्जॉर्बिंग होता है। बच्चों उस चीज़ को भी सही से वो नहीं रख पाता है। तो कहने का मतलब है कि हेपेटाइटिस सबसे पूछेगा जाए कि हेपेटाइटिस आप देखे होंगे किसी व्यक्ति को हेपेटाइटिस, उससे डॉक्टर पूछा जाता है या उसके रिपोर्ट पे लिखा रहता है कि हेपेटाइटिस बी हुआ है या दूसरा, मतलब छः प्रकार में से कौन से प्रकार है ये देखा जाता है। तो आपने क्या जाना कि हेपेटाइटिस छः प्रकार की होती है। अब इनकी सबसे बड़ी लक्षण है कि जिस व्यक्ति को हेपेटाइटिस बीमारी है उसको यदि वह व्यक्ति कहीं एक्सीडेंट कर जाता है या उस व्यक्ति का कट जाता है या उस व्यक्ति को कहीं अंग क्षति हो जाता है तो उसका ब्लड रुकता ही नहीं है जब तक उसको पकड़ के आप या कपड़ा से जब तक उस पर फोर्स करके पकड़ेंगे नहीं तब तक नेचुरल तरीके से, प्राकृतिक तरीके से वह बंद नहीं होता है। सबसे बड़ा लक्षण हेपेटाइटिस बी वाले का, इसलिए कहा जाता है कि हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस जिनको हो जाता है उस व्यक्ति को दो तीन चीज़ें सलाह दी जाती है डॉक्टर की तरफ से। आप एक्सीडेंट से बचने की कोशिश कीजिए, आप ऐसे काम कीजिए जिससे आपकी अंग क्षति हो और वहाँ से आपकी ब्लड निकले। तो बच्चों ऐसी स्थिति में ये भी देखा गया है कि यदि कोई व्यक्ति एक्सीडेंट कर गया और वह व्यक्ति हेपेटाइटिस से ग्रसित था तो वह व्यक्ति को बचाना मुश्किल हो गया, क्योंकि तब तक ब्लड निकलते रहता है शरीर से जब तक उसकी मृत्यु नहीं हो जाती है। लेकिन एक नॉर्मल इंसान में क्या होता है, नॉर्मल इंसान में विटामिन के आपको ध्यान होनी चाहिए। विटामिन के क्या करता है, हमारे ब्लड को थक्का बनाने में हेल्प करता है। सपोज that जिस व्यक्ति को हेपेटाइटिस बी नहीं है या हेपेटाइटिस के छः प्रकार के जो बीमारी है वो बीमारी नहीं है, तो बच्चों उस व्यक्ति एक्सीडेंट करता है या उस व्यक्ति का कटता है तो आप देखें कुछ समय तक ऐसे आप रोक के रखिए तो वो क्या होता है, थक्का बन जाता है और ब्लड निकलना बंद हो जाता है। लेकिन बच्चों जिसको हेपेटाइटिस बी हो जाता है वह व्यक्ति का कट गया, एक्सीडेंट हो गया, तो कितनों भी रोकने की कोशिश करेंगे उसका ब्लड नहीं रुकता है। आप हाथ हटाएंगे फिर ब्लड निकलना हो, शुरू हो जाता है। इसलिए बहुत ऐसा केस देखा गया है कि यदि उनको पकड़ के नहीं रखा जाए, उनको तरह तरह के इंजेक्शन नहीं लगाया जाए तो नेचुरल तरीके से ब्लड नहीं रुकता है। अब ये भी देखा गया है कि भारत में और कि भारत की पूरे हमारे देश की बात करें, यदि महिलाओं में हेपेटाइटिस हो जाता है बच्चों, उनको मासिक धर्म में काफ़ी दिक्कत होती है। यहाँ तक भी देखा गया है कि ये मासिक धर्म के जो पाँच या चार या पाँच दिन होता है बच्चों, उनको डॉक्टर के पास जाके मेडिसिन खिला के तब उसकी ब्लीडिंग रुकता है। भगवान न करे किसी फीमेल को हेपेटाइटिस बी हो, बहुत ही प्रॉब्लम होती है। और इन बीमारी से बचने के लिए <clears throat> Bharat सरकार इसका टीका अभियान चलाते हैं और आपको जो है ना लेना भी चाहिए, बच्चों को इसका टीका दिलवाना ही चाहिए, खास करके पोलियो का और हेपेटाइटिस का। हमारे भारत में भारत सरकार इनकी व्यवस्था की हुई है, इस ये सब टीका लगवाना चाहिए। नेक्स्ट बात करें बच्चों, एक होती है Virus से होने वाली रेबीज बीमारी। ये भी खतरनाक बीमारी है, लेकिन ये बीमारी की जो है संख्या कम होती है। रेबीज बीमारी कैसे होता है, मान लो कि आप कहीं जा रहे हैं और पागल कुत्ता आपके पीछे पड़ गया, कुत्ता तो बहुत पड़ता है पीछे, लेकिन पागल कुत्ता पड़ गया पीछे और वो आपको काट लेता है बच्चों। तो यदि पागल कुत्ता काटा आपको और आपने जाके सुई नहीं लगाई तो आपको भी रेबीज नामक बीमारी हो जाएगी। रेबीज एक प्रकार की Virus से होने वाली बीमारी है और ये बीमारी क्या होता है बच्चों, जिस व्यक्ति को काटता है पागल कुत्ता, तो पागल कुत्तों की तरह वह व्यक्ति भी भूखना लगता, भूखने लगता है और वह व्यक्ति भी काटने के लिए दौड़ता है। मतलब जैसे उस व्यक्ति को हुआ वह व्यक्ति क्या करेगा, भूकेगा, अपने जैसे जो कुत्ता भूकता है वैसे भूकेगा, सामने वाले को काटने के लिए दौड़ता है, मुँह से दांत से काट लेता है उसको। और तो और इस व्यक्ति को पानी के पास लेके चल जाइए तो वो लगेगा कि इसमें 100 स्पीड आ गई, वह व्यक्ति पानी को देखते ही भागता है। मतलब ये तीन चीज़ देखा गया जिस व्यक्ति को रेबीज नामक बीमारी होती है। रेबीज बीमारी वैसे होती नहीं है, ये Virus होने वाली है, पागल कुत्तों के काटने से होने वाली बीमारी है, इसलिए पागलों कुत्तों से सावधान रहिए। तो उसका पहला लक्षण ये होता है बच्चों, तो वो भूकेगा। अब जाने लड़का हो या लड़की हो तो समझिए कितना मज़ा आएगा वो भूकेगा तो। दूसरा, वो जो है काटने के लिए दौड़ेगा, दौड़ेगी। और तीसरा, उस व्यक्ति को एक गिलास पानी जाके उसके पास गिरा दीजिए, देख लीजिए उसका ड्रामा, उसका डांस देखिए, कोई ज़रूरत बिना वो गाने के ही डांस करेगी। या उस व्यक्ति को डराना हो आपको, उस व्यक्ति को शांत करना हो, उस व्यक्ति को दो व्यक्ति पकड़ के पानी की या नदी के किनारे जाके वहाँ दिखा दीजिए, वो एकदम लगेगा कि वह व्यक्ति अब गया वहाँ से। उसको छोड़ दीजिएगा तो उसकी स्पीड इतनी गाड़ी से भी ज़्यादा स्पीड हो जाती है। तो रेबीज बीमारी पागल कुत्तों के काटने से होता है, ये एक प्रकार की Virus से फैलने वाली बीमारी है। इस बीमारी का लक्षण होता है क्या? इस बीमारी का लक्षण होता है भूखना कुत्तों की तरह, काटना कुत्तों की तरह और पानी से डरता है। अब बात करते हैं सर, यह बीमारी को रोका कैसे जा सकता है? क्या हमारे भारत सरकार की कुछ व्यवस्था की है? बच्चों, जिस व्यक्ति को चाहे पागल कुत्ता हो या अच्छा कुत्ता हो, कुत्ता कुत्ता ही होता है, क्योंकि वो पालतू है। पालतू है तो उसको इतना ज्ञान थोड़े है, वो अपनी सुरक्षा के लिए।
अब जैसे मान लीजिए कोई कुत्ता भूख रहा है या आपके पीछे आ रहा है, तो आप लोग क्या करते हैं, कभी-कभी तो लड़का लोग को तो ये क्या करते हैं, ईंट या पत्थर से मारने की शुरू करता है, आके काट लिया, तो वो अपना सुरक्षा चाह रहा है, वो नहीं चाह रहा था, उनको लग रहा है कि मुझे कोई छेड़ रहा है, वो अपनी जान की रक्षा के लिए ऐसे करता है। तो बच्चों ये चाहे पागल कुत्ता हो या अच्छा कुत्ता हो, काटने से तुरंत आपके पास में जो हॉस्पिटल होता है भारत सरकार की तरफ से, उसमें इंजेक्शन की व्यवस्था होती है, तुरंत जाके 24 घंटा के अंदर जाके सुई लेना चाहिए। कहा गया है कि इसमें तो यदि नॉर्मल कुत्ता है, ठीक है, सही कुत्ता था, मतलब पागल नहीं था, तो तीन सुई से ही काम चल जाता है, अन्यथा ज़्यादा सुई की ज़रूरत होती है। तो रेबीज बीमारी के बारे में ये था। अब बात करते हैं बच्चों यहाँ पे नेक्स्ट बीमारी जो है वो होता है गलसुआ। गलसुआ में होता है, मान लो कि कोई दुबला पतला आदमी है, गलसुआ फूल के एकदम गोल मटोल हो गया, गोलवा जैसे। तो बच्चों ये जो है ना, इस बीमारी में क्या होता है, मान लीजिए कि, कि यहाँ मान लीजिए कि हमको नहीं किसी और को, मान लीजिए कि गलसुआ होता है बच्चों, तो ये बीमारी क्या होता है, यहाँ से शुरू होता है और ये रूप धारण करते करते इसको पूरा जो है ना आपको जो है ना क्या कर देगा, फुला देगा। अब दोनों में हो जाए तो ठीक ठाक कहेगी ठीक, खाना पीना अच्छा खाया तो हिट हाट हो गया, लेकिन बच्चों दिक्कत तो ये होता है एक ही साइड होता है, एक साइड सुटल है, एक साइड जो है ना एकदम गोलगप्पा बनल है, तो बताइए कितना मज़े वाली बात होती है। तो ये भी Virus से फैलने वाली बीमारी है जिसका नाम दिया गया है गलसुआ, मतलब गाल सुअर के जैसे फूल गया तो गलसुआ। अब इसमें क्या होता है बच्चों, मैंने आपको बताया था कि हमारे मुंह से तीन तरह की ग्रंथियां निकलती है, तो इस ग्रंथि को खराब कर देता है। जिस व्यक्ति यह Virus जिस व्यक्ति में फैलता है उस व्यक्ति को क्या कर देता है, उस व्यक्ति का जो है ना ग्रंथि, लाल ग्रंथि, लाल ग्रंथि कहाँ निकलता है, मुँह में, तो ये लाल ग्रंथि को खराब कर देता है और तब जाके उसका फूल जाना, मतलब क्या फूल जाना, फूल जाना गाल, थोड़ा सा गाल के नीचे ही कहा जाए। नेक्स्ट बीमारी की बात करूँ डेंगू। डेंगू पर मैंने वीडियो भी बनाया है मेरे चैनल पर, डेंगू पर जो है ना वीडियो बना हुआ है तीस पैंतीस मिनट का, फिर भी मैं थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस कर देता हूँ। बच्चों डेंगू सबसे पहले किन मच्छरों के काटने से होता है, तो एडिस नामक मच्छर से काटने से होता है। अब मच्छर तो जनरली मच्छर, वो मच्छर काटने से डेंगू नहीं होता है, एडिस नामक मच्छर जब काटता है तो डेंगू होता है। डेंगू होने के बाद हल्की सी फीवर आती है, शरीर में कंपन होती है, धीरे धीरे शरीर के प्लेटलेट्स गिर जाती है और जाना कहा जाता है कि डेढ़ लाख से यदि प्लेटलेट्स नीचे चला गया तो व्यक्ति में बार बार बेहोशी आना और यहाँ तक देखा गया ज़्यादातर प्लेटलेट्स गिरा उस व्यक्ति को मृत्यु भी हो सकती है। डेंगू, ये डेंगू था। तो आज आपने क्या सीखा, डेंगू भी किससे होने वाली बीमारी है, तो Virus से होने वाली बीमारी है। अब बात करते हैं हर्पिस। बच्चों हर्पिस भी जो है ना ये भी खतरनाक बीमारी है। हर्पिस हमारे भारत में इसकी भी जो है ना अब धीरे धीरे क्या हो रहा है बच्चों, बदल बढ़ते जा रहा है। तो इसमें हर्पिस में क्या होता है, हर्पिस में होता है बच्चों की इस बीमारी में सूजन होता है। जैसे सूजन का मतलब क्या, कोई अंग फूल गया, सूज गया। देखे होंगे पाँव जन किसी किसी कितना मोटा हो जाता, सूज गया। और सूजन यदि सही समय पे इसका ट्रीटमेंट <clears throat> नहीं करवाया जाए, सही समय पे इसका इलाज नहीं करवाया जाए तो ये कैंसर में बदल जाता है। इसलिए इस बीमारी से बचना भी अति आवश्यक है। शरीर का कोई भी अंग यदि सूजन आ गया हो, फूल गया हो तो तुरंत डॉक्टर के कांटेक्ट में जाना चाहिए, क्योंकि ये Virus से फैलता है और धीरे धीरे जब Virus हमारे शरीर में और जाता है तो वही सूजन कैंसर में बदल जाता है। तो आपको पता होनी चाहिए कि कैंसर कितनी भयानक बीमारी होती है, ज़िंदगी को तबाह कर देती है। इसकी इलाज भी बहुत कम के बराबर, बहुत कम व्यक्ति भी बचता है। इसलिए शरीर के किसी भी अंग में सूजन आए तुरंत जाके डॉक्टर से कांटेक्ट करना चाहिए। ये सूजन चोट लगने से हुई है या ये सूजन Virus से हुई है तो ये डॉक्टर ही आपको क्लियर करेगा। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं बच्चों, सारस, सार्स। देखिए सार्स, इसी को कहा जाता है कोरोना विषाणु। क्या कहा गया? अभी जो कोरोना से तो हम लोग अवगत हैं, दो तीन साल से अवगत हैं। तो बच्चों इसको सार्स कहा जाता है। और सार्स इसमें कौन से, सार्स में क्या देखा गया? तो सार्स में देखा गया कोरोना विषाणु। क्या देखा गया? सार्स में कोरोना विषाणु। अब यहाँ से आपको देखिए मौखिक रूप से हमारे आसपास में क्या चलता है ये मायने नहीं रखता है। आपका सिलेबस क्या कहता है, आपका जो साइंस क्या कहता है, उसके अकॉर्डिंग प्रश्न बनता है, ना कि आपके। अभी हम लोग में क्या है, कोरोना फैल गया, कोरोना, आपको ये जानकारी होनी चाहिए कोरोना, कोरोना विषाणु किसमें पाया गया? सार्स। क्या बोलते हैं उसको? सार्स बोलते हैं। तो बच्चों कोरोना विषाणु, कोरोना विषाणु, कोरोना भी जो अभी हम लोग ये हाल फिलहाल जो हुआ था दो साल पहले, और अभी भी उसका जो है ना रूप आने वाला है। चीन में बहुत व्यक्ति मर रहा है, आपके जो गुजरात में भी कुछ देखा गया है। और चार की पाँच दिन पहले की बात है, गया में भी चार व्यक्ति को देखा गया है नया वेरिएंट कोरोना। तो इसलिए अब यहाँ पे बात करते हैं कोरोना विषाणु। ये कोरोना पहले Virus में इंक्लूड नहीं था, Virus से जितनी भी बीमारी होती थी उसमें कोरोना नामक बीमारी नहीं था। ये हाल फिलहाल नया बीमारी है। बच्चों इसमें क्या होता है, सबसे पहले जिस व्यक्ति का इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर होता है, इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर होता है, उस व्यक्ति को ज़्यादा कोरोना होता है या उस व्यक्ति को ज़्यादा परेशान करता है। सांस लेने में दिक्कतें हो जाती है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, उसके ऑक्सीजन की मात्रा 98 से कम हो जाती है तो उसको सांस लेने में दिक्कत होती है, हल्की सी खांसी रहेगी, बुखार रहेगी, तो ये सार्स से होने वाले क्या होती है, बीमारी होती है। और इसमें धीरे धीरे यदि ऑक्सीजन की मात्रा मात्रा यदि नहीं मिले तो ऐसे स्थिति में वह व्यक्ति की मृत्यु भी हो जाती है। और देखिए सबसे ये अद्भुत बात है ये है, और ये भयानक बात भी कह सकते हैं इसको, जब कोरोना में अपने पिता को बेटा नहीं छू सकता था, बेटा अपने पिता को नहीं छू सकता था, क्योंकि ये कौन सा बीमारी था? तो ये तो Virus बीमारी था और Virus बीमारी टच होने से, कांटेक्ट में आने से फैलता है। यही कारण है कि कोरोना में कोरोना ग्रसित व्यक्ति से डिस्टेंस बनाना अति आवश्यक होता है, मास्क लगाना अति आवश्यक होता है, उस व्यक्ति को अलग स्पेस में क्वारंटाइन करना अलग जरूरी होता है, क्योंकि उनके यदि कपड़े में भी कोई कांटेक्ट कर जाएगा, Virus से होने वाली बीमारी उस व्यक्ति को भी कोरोना होगा। ठीक है, तो ये ग्यारह बीमारी था बच्चों जो कि Virus से होने वाली बीमारी है और यह प्रमुख बीमारी है जो कि आप सुनते हैं और हकीकत में भी देखते हैं कि यह व्यक्ति इस बीमारी से ग्रसित है, यह व्यक्ति इस बीमारी से ग्रसित है। बच्चों आज मैं Virus पे कंप्लीट जो प्रमुख बीमारी थी उनके बारे में मैंने डिस्कस किया। पिछले वीडियो में मैंने ये बताया था बैक्टीरिया से, अब नेक्स्ट वीडियो जो आएगा प्रोटोजोआ से। प्रोटोजोआ से कौन-कौन सी बीमारी होती है और वो बीमारी, उस बीमारी के लक्षण क्या होता है, नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगा। अब सर्दी काफ़ी बढ़ गई है, सारे बच्चे से रिक्वेस्ट और अनुरोध है, खास करके लड़की लोग से, फैशन ना करें और दिखावा ना करें, डबल डबल स्वेटर पहने, जुराब पहने, टोपी लगा के आए, हो सके तो आप हाथ में भी दस्ताना लगा के आए, क्योंकि जान है तो जहान है। और नया बात आप ये जान लीजिए, सर्दी में ज़्यादा बैक्टीरिया फैलता है, सर्दी में ही कोरोना ज़्यादा फैलता है, सर्दी में ही Virus से बीमारी ज़्यादा फैलती है। कारण क्या है, सुनिए इस बात को, क्योंकि हमारे वातावरण का बच्चों, हमारा वातावरण का वातावरण में नमी आ जाती है, सूर्य, सूर्य की, सूर्य की तापमान प्रकाश जो है ना कम निकलती है, जिसके तापमान गर्मी के मौसम में तापमान ज़्यादा रहता है, जिसके कारण ये Virus बैक्टीरिया वगैरह मर जाता है। लेकिन सबसे ज़्यादा फैलता है तो ये सर्दी का मौसम में, इसलिए दिखावा ना करें, डबल स्वेटर अपनी व्यव-, क्या खास करके शरीर का ध्यान रखें, खास करके बोर्ड वाला बच्चे, आपके पास डेढ़ या दो मंथ बचा है, यही समय आपके लिए पीक पॉइंट है। आप चाहे तो बारह मंथ जो आपने तैयारी की है वही आपको बेहतर करने के लिए वन मंथ डेढ़ मंथ जो बचा है इसको आप यूज कीजिए। Thank you.